Back to our YouTube channel. मैं PoojaDhillon. आज हम बात करने वाले हैं B.Ed 2nd year के लैंग्वेज अक्रॉस करिकुलम के सेकंड यूनिट के फर्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है आपका लिसनिंग स्किल यानी श्रवण कौशल। वीडियो को अच्छी लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। थोड़ा बहुत सपोर्ट आप लोग मुझे करेंगे ताकि मैं भी आगे आप लोगों के लिए वीडियोज़ लेके आती रहूँ। बात करते हैं श्रवण कौशल की यानी लिसनिंग स्किल। तो दो स्किल होती है हमारे पास, मतलब वैसे तो का, काफ़ी होती है, बट लिसनिंग से रिलेटेड लिसनिंग स्किल होती है और हियरिंग स्किल होती है। ठीक है, लिसनिंग और हियरिंग में अंतर क्या है पहले तो वो समझ लेते हैं। भूमिका है ये मेरी, यहाँ पर ये भूमिका है आपकी लिसनिंग स्किल की, और ये ऑफिशियल आंसर है और आंसर बुकलेट है मेरी, जो कि मेरे खुद के एग्ज़ाम में मैंने आंसर दिए थे वो। I don't know but ये हट नहीं रहा है, ये मेरे साथ दूसरी बार हो रहा है। मैं दोबारा रिकॉर्ड कर रही हूँ ये क्लास, एक बार मैं बना चुकी हूँ पूरी। चलिए स्टार्ट करते हैं। श्रवण कौशल यानी लिसनिंग स्किल। श्रवण कौशल के अंदर दो चीज़ें हैं, आप सभी को पता है इंग्लिश भाषा से लिया गया है लिसनिंग को, और आपको पता है हियरिंग का मतलब होता है सुनना, किसी भी ध्वनि को सुनना, किसी भी आवाज़ को सुनना। बट जो लिसनिंग है उसका मतलब होता है कोई भी बात अगर आपने सुनी है तो उसको समझना और उसके अर्थ तक पहुंचना और उसको अपने जो भी वाक्य है उनके अंदर उसको इस्तेमाल करना। ठीक है, सुनी गई बातों का अर्थ समझकर हम इसके अर्थ को लेते हैं। श्रवण श्रु धातु से ली गई है, जिसका मतलब ही होता है सुनना। किसी भी ध्वनि को ध्यानपूर्वक सुनकर उसका अध्ययन करके और उसको सीखना ही क्या कहलाएगा, श्रवण कौशल आपका कहलाएगा। आपको पूरे जो आंसर लिखने हैं उसके अंदर आपको कुछ डेफिनेशंस भी लिखनी है। तो हम किशोरी लाल शर्मा की ये एक डेफिनेशन है जो उन्होंने कहा था श्रवण कौशल को लेकर, उसके बारे में बात करेंगे। श्रवण कौशल क्या होता है, केवल किसी ध्वनि को सुनना ही नहीं है। मतलब श्रवण का मतलब क्या होता है, किसी ध्वनि को सिर्फ सुनना ही नहीं है, उसको समझकर पहचान कर उसका जो अर्थ है वहाँ तक पहुँचना और उसको अपने जीवन में ग्रहण करना, लाना और जीवन में इस्तेमाल करना। जिस तरीके से अगर आपने कोई भाषण सुना है तो आपने वो सिर्फ सुना है, समझा है या क्या किया है। अगर आपने उसको सिर्फ सुना है तो वो मतलब हुआ हियरिंग से, और अगर आपने उसको सुनकर समझा है, आपने इस्तेमाल किया है, इम्प्लीमेंट किया है, तो वो मतलब हुआ आपका लिसनिंग स्किल पर। ठीक है, अब आपने कोई बात सुनी, जिस तरीके से मैं यहाँ पढ़ा रही हूँ, आपने इसको अगर सिर्फ सुना है और आपको कुछ समझ नहीं आया या आपने इसको याद नहीं कर पाए, तो इसका मतलब है आपने सिर्फ हियरिंग करी है, यानी सिर्फ सुना है। अगर आप इसको सुनकर समझ पा रहे हैं कोई चीज़, तो ये हो गया आपका लिसनिंग स्किल यानी कि श्रवण कौशल। जिनका श्रवण कौशल अच्छा होता है वो किसी भी बात को बहुत अच्छे से सुन पाते हैं, समझ पाते हैं और अपने आप में उसको इम्प्लीमेंट कर पाते हैं।
कोई भी कविता है, कहानी है, उसको किस तरीके से सुनेंगे, कोई वाद विवाद है, अगर आपके अंदर श्रवण कौशल अच्छा नहीं है तो आप उस वाद विवाद प्रतियोगिता में कभी भी निपुण नहीं हो सकते, उस चीज़ को सुनकर उससे ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो यही भूमिका है और अर्थ भी है आपका श्रवण कौशल का। इसके अंदर बहुत सारे दोष भी होते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ ऐसे मोटा मोटी सुन लेते हैं और कहते हैं कि मैं तो बहुत अच्छा हूँ श्रवण कौशल में, लेकिन उन चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं, आगे इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, उनका अर्थ नहीं समझ पाते हैं, तो वो जो पूरी भाषा उनके लिए हो गई वो जीरो हो गई। जैसे कि क्या बोल सकते हैं हम, भैंस के आगे बीन बजाना या काले अक्षर भैंस बराबर, वो उस इंसान के लिए हो जाता है। इसलिए श्रवण कौशल के लिए हमारी जो सुनने की क्षमता है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, तभी हमारा श्रवण कौशल बहुत अच्छा होगा। कोई भाषा है उसको अगर आपने सीखना है तो आपका श्रवण कौशल उच्च दर्जे का होना चाहिए। अगर आपने उस भाषा को सुन सुन कर समझना स्टार्ट किया तो ही आप क्या है उस भाषा को समझ पाएंगे, अपने अंदर ध्यान ले पाएंगे। जिस तरीके से हम कोई भाषा है, कोई बात है, उसको अगर सुन रहे हैं तो उसकी क्या है वो बात हमारे दिमाग में नहीं जाती है, वो ध्वनि हमारे दिमाग में जाती है। क्या जाती है? ध्वनि जाती है। वो ध्वनि, वो तरंगे हमारे दिमाग में जाकर हमें बताती हैं कि हम इस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। वो जो बात है उसकी विशेषता तक पहुंचना, उसके अंत तक पहुंचना और उसके अर्थ तक पहुंचना, ये सारी उस तरंग पे निर्भर करती है जो आपने सुनी। तो इस चीज़ पे एक और चीज़ है जो बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंट डालती है, जैसे कि वक्ता। आपने कोई बात सुनी है, वो किसने कही है, ठीक है, वो जो वक्ता है वो किस ढंग से बोल रहा है, वो भी निर्भर करता है इसके ऊपर। भाषा शिक्षण में पढ़े लिखे मतलब पढ़ना, लिखना, उसको समझना, उसको बोल पाना, ये सारे आपके मोस्टली जो हैं बल देंगे किस पे, आपके कौशल्स पे, आपकी स्किल्स पे। और उसमें मेनली स्किल्स जो होती हैं वो होती है लिसनिंग स्किल। जो विद्यार्थी है आगे चलकर किसी भाषा को अगर वो सीखना चाह रहा है तो उसको उसको सुनना पड़ेगा, सिर्फ सुनना नहीं, उसको समझना पड़ेगा, तभी वो उस भाषा की जो कठिनाइयां हैं उन्हें पार कर पाएगा, उन्हें समझ पाएगा और वो उसके लिए इजी हो जाएगी वो भाषा बोलना। जैसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनके लिए इंग्लिश भाषा बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, क्यों? क्योंकि वो अपनी जो लिसनिंग पावर है उनका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ उसको हियरिंग कर रहे हैं, सुन रहे हैं और कह रहे हैं हमें बोलना नहीं आ पा रहा है। श्रवण के कुछ चरण हैं जिन्हें हम बात करेंगे। तो सबसे पहला चरण है सुनना, यानी हम किसी बात को कितने हद तक सुन रहे हैं, कितना समझ पा रहे हैं, उससे लेकर है। तो सुनना किसी भी बात को सबसे पहली आवश्यकता है। पहले तो हम किसी बात को सुनेंगे तभी तो समझेंगे। ध्वनि की जो संवेदना धारणा है कि कितना वो बोलना चाह रहा है, क्या बोलना चाह रहा है, उसका जो कथन है उस ध्वनि का, उसको समझ पाना, तो वो हम सुनकर ही करते हैं। जो इंसान बोल रहा है वो कितना प्रभावी ढंग से बोल रहा है, कितनी उसकी जो ध्वनि है, उसकी जो तरंग है वो कितनी इफ़ेक्टिव है, उस चीज़ पर ये निर्भर करेगा कि वो आदमी जो सुन रहा है वो कितना ग्रहण कर पाएगा।
फिर आ गया छानना। भाई छानना मेन मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दूसरा टॉपिक है यहाँ पर छानना। छानने से अर्थ यहाँ लिया गया है, जैसे कोई भी बात आप सुन रहे हैं तो आपको पता है कि जो अदर नॉइस होता है, जो बैकग्राउंड नॉइस होता है, वो बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप बैकग्राउंड नॉइस को सुनने बैठेंगे तो आप जो बातें, जो वक्ता है वो जो बोल रहा है उसे अच्छे से नहीं समझ पाओगे। क्यों? क्योंकि आपका जो दिमाग है वो ध्वनियाँ लेता है और जो कान है वो ध्वनियाँ लेकर जब आपके दिमाग तक जा रहा है तो वो हर तरीके की ध्वनि लेके जाएगा। लेकिन उनमें से जो काम की ध्वनि है, सिर्फ उनको लेना और सुनना और समझना कि भाई क्या करना है। सपोजली आप कहीं पर हैं और आपको कोई बहुत अर्जेंट बात बता रहा है और वो आप बाकी ध्वनियों के बीच में सिर्फ उसी बात को सुन पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो आपकी श्रवण कौशल है वो बहुत अच्छा है, बहुत निपुण है, जो आप सिर्फ उसी बात को सुन पा रहे हैं। जैसे कि अगर मैं अभी पढ़ा रही हूँ और आप सिर्फ मेरी पढ़ाई गई बातों को ही सुन पा रहे हैं, बाहर का जो बैकग्राउंड म्यूज़िक जो भी आपको आ रहा है अगर वो आप नहीं सुन रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपका श्रवण कौशल अच्छा है। तो छानने को इससे लिया गया है। अगला है आपका समझने से, मतलब जो बात आपने सुनी उसको आप कितना समझ पाए, जो संदेश आप तक पहुंचा उस संदेश को कितना आपने कोशिश करके सीखा है। गतिविधि है उसकी जो आपने अवशोषण किया किसी भी चीज़ को, उससे क्या लाभ मिला आपको, तो क्या आपने जो बात सुनी वो आपके लिए लाभदायक थी या नहीं थी, इसको समझ पाना ये भी आपका श्रवण कौशल के अंदर आता है। उस चीज़ को सुनकर, उससे ज्ञान प्राप्त कर कर, अनुभव करके, उसकी धारणा बना के और आप अपने आप में ढालेंगे। फिर है याद रखना, यानी आपने सब कुछ सुन लिया, आपने अच्छे से सुना, आपने समझा कि वो क्या बोलना चाह रहा है, उसके बाद आप उसको याद रख रहे हैं इन फ्यूचर के लिए, मतलब भविष्य में आप उस चीज़ को याद रख रहे हैं और आगे जाके इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, तो ये रहता है आपका याद रखने के कौशल में। उसके बाद है जवाब देना। आपने याद रख लिया, आपने सुन लिया, समझ लिया, अब उसका जवाब भी आपको देना पड़ेगा, यानी जो संदेश आपने लिया है उसको संचार करना है आगे तक, तो उसके लिए आपको जवाब देना भी आना चाहिए। अब महत्व क्या है श्रवण कौशल का, तो श्रवण कौशल के जो महत्व हैं उन पे बात करेंगे। आपको सबसे पहले तो जो श्रवण कौशल है उसके अंदर बेहतर बोलने वाला जो इंसान होता है वो उत्तेजित कर देता है, यानी उसकी जागरूकता को बढ़ा देता है जो भी सुन रहा है उसकी। अच्छा श्रोता होना चाहिए, सामान्य श्रोता से ज़्यादा अच्छा जो श्रोता होगा वो सीख पाएगा, मतलब श्रोता यानी बोलने वाला, ठीक है। आप जो सॉरी श्रोता मानी सुनने वाला, जो बहुत अच्छा श्रोता होगा वो बहुत अच्छे से समझ पाएगा सामान्य श्रोता से। क्यों? क्योंकि वो बाकी जो आवाज़ें हैं, जो बाकी ध्वनियाँ हैं उन्हें नहीं याद रखेगा, सिर्फ मेन मेन चीज़ों को याद रखेगा। प्रभावी ढंग से सुनना किसी भी संचार सूत्र को अगर आपने कोई चीज़ बहुत अच्छे से सुनी है तो आप उसको आगे संचार बहुत अच्छे से कर पाएंगे। मतलब संचार हो गया यहाँ कि आप दूसरे को वो चीज़ बहुत आराम से अच्छे से बता पाएंगे, और अगर आपने अच्छे से सुना नहीं है तो आप उस बात का संचार आगे नहीं कर पाएंगे। जो श्रोता है, जो सुनने वाला है, अगर वो बहुत ज़्यादा क्या कहेंगे, एक ही पॉइंट पर है और एक ही जागरूकता के साथ या केंद्रित होकर एक बात को सुन रहा है तो वो बेहतर ढंग से उस चीज़ पर काम कर पाएगा, इम्प्लीमेंट कर पाएगा उस बात का। जो एक अच्छा श्रोता होता है वो एक नॉर्मल जो बिल्कुल सुन नहीं पा रहा है या बिल्कुल आलसी इंसान अगर जो सुन रहा है उससे बहुत अच्छी तरीके से सीख पाएगा। तो आपको इस तरीके से जोड़ जोड़ के लाइनें लिखनी है, ज़रूरी नहीं है आपको सब कुछ याद करना है या रटना है। जो श्रवण कौशल होता है कि प्रति रुचि होना चाहिए, मतलब कोई चीज़ अगर मैं बता रही हूँ या कोई बता रहा है और अगर आप उसको सुनने में ही इच्छुक नहीं है तो आप उसको समझ भी नहीं पाओगे कभी भी। छात्रों में सुनकर अर्थ ग्रहण करने की योग्यता को विकसित करता है हमारा श्रवण कौशल, मतलब जो अच्छे से सुनेगा वो अच्छे से ग्रहण कर पाएगा। लाभ क्या क्या है इनके, तो किसी भी चीज़ को जो हम सुन रहे हैं उसका उत्पादन बढ़ जाता है कि वो समझ पाए हम, उसमें हमारे जो संबंध हैं वो सुधर जाते हैं। सपोजली कोई परिवार है, अगर किसी ने कोई बात बोली है और वो बात एक ने सुनी तो टूटी फूटी सुनी और अगले को वो कुछ उल्टा ही बता देगा, तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पर झगड़े होने स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन अगर कोई अच्छा श्रोता है, उसने अच्छे से सुनी है और अगले को भी अच्छे से बताई है, तो वहाँ पर जो है संबंध सुधरने के चांस हो जाते हैं। समझ से जो आपकी समझ है उसमें सुधार होता है, किसमें, श्रवण कौशल की वजह से। अगर आप बहुत अच्छे से समझ रहे, सुन रहे हैं तो आपकी जो समझ है उसमें भी बढ़ोतरी होगी। बातचीत का जो कौशल है उसमें बढ़ोतरी होगी, आप अच्छे से बात कर पाएंगे, आपके अंदर जो डेवलप हो जाएंगी बात करने की जितनी भी कलाएं हैं वो सारी। और कुछ इस तरीके से आपको फ्लो चार्ट बनाना है जिसके अंदर आ, हमें पता है कि हम श्रवण प्रक्रियाओं की बातें बारे में बात करने हैं, कर रहे हैं। और सबसे पहला टॉपिक उसका जो है वो है श्रवण, ठीक है। और दूसरा उसमें हमने पढ़ा था छानना, समझना, उसके प्रति प्रतिक्रिया करना, और एक था हमें याद रखना कि जो बात हमने करी वो याद भी तो रखेंगे हम। तो कुछ इस तरीके से आपको फ्लो चार्ट बनाने हैं छोटे बड़े, और आपके पेपर को आपको पूरा करना है। और इस तरीके से अगर आप पेपर देंगे तो ये डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सिक्सटीन मार्क्स का ये पेपर रहने वाला है। उसके बाद निष्कर्ष पे पहुंच जाना है। तो निष्कर्ष क्या निकला इससे कि भाई अच्छे से सुनना चाहिए, ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, एक ही बात पर अपने आप को एकाग्र कर लेना चाहिए, जो अन्य ध्वनियाँ हैं उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, जो चीज़ हमने सुनी उसको याद रखना चाहिए, याद रखकर उसका उत्तर देना चाहिए या उसे अपने जीवन पर इम्प्लीमेंट करना चाहिए। ये थी आपका इस क्वेश्चन का निष्कर्ष और सोलह मार्क्स के लिए इनफ है। So all the very best and please do like, share and subscribe my channel. Have a great day, take care.